खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार, मैं हूँ abhigyan prakash और पेश है इस हफ्ते का Parivartan. Parivartan यह वाकई साल का अंत जैसे हो रहा है, बड़ा परिवर्तन लेकर आया है भारतीय जनता पार्टी के लिए। भारतीय जनता पार्टी के लिए इसलिए बड़ा परिवर्तन लेकर आया है क्योंकि मई 2019 में ही नरेंद्र मोदी वापस आए केंद्र की सत्ता में 303 सीटें लेकर, लेकिन उसके बाद से निर्णय उनकी सरकार बहुत ले रही है, लेकिन राज्यों में अपनी पकड़ खोती जा रही है और सरकारें खोती जा रही है। बड़ा मसला इस वक्त यह है कि फिर 2020 में आने वाले साल में जो BJP की पैन इंडिया डोमिनेंस थी केंद्र से लेकर राज्यों तक, वो कैसे काबिज रहेगी। यह बहुत बड़ा परिवर्तन का मसला है और बहुत सारे सवाल इससे जुड़े हुए हैं। हमेशा की तरह एक बहुत ही जानकार खास लोगों का पैनल है और उससे मैं आपको मिलाता हूं। प्रेम शुक्ला साहब हैं जो भारतीय जनता पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और पहले भी इस प्रोग्राम में रह चुके हैं, प्रखर वक्ता है और इनकी जो माथे पर बिंदी है ये बरसों से मैं इनको जानता हूं, मुझे हमेशा पसंद आती है। बैठिए प्रेम शुक्ला साहब। साथ में अभय दुबे हैं और कांग्रेस के ये प्रवक्ता हैं। खासतौर पर मैंने इन्हें इस प्रोग्राम में आमंत्रित किया है। कांग्रेस की तरफ से भी ये पॉइंट रखेंगे। कांग्रेस की कहानी बिल्कुल उलट है भारतीय जनता पार्टी से। लिए BJP के लिए मोदी साहब का मैजिक केंद्र में चलता है और कांग्रेस के लिए राहुल गांधी का मैजिक केंद्र में नहीं चलता है। तो कांग्रेस के लिए भी दिलचस्प है, लेकिन राज्यों में कांग्रेस अच्छा करने लगी है। और पूरे सम्मान के साथ और तालियों के साथ आपसे गुजारिश करूंगा आलोक मेहता जी को आमंत्रित करें। बहुत कुछ इनसे सीखा है और ये पत्रकारिता का वो पिलर है जो अभी भी पुरानी इमारत की खिड़कियों से झांक रहे हैं। <laughs> धन्यवाद आप सभी लोगों का। सबसे पहले ये खास रिपोर्ट देखिए और समझिए कि मैं क्यों कह रहा हूं साल का अंत आते आते भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ा हुआ है परिवर्तन, लेकिन उनके हक में नहीं।
मोदी सरकार ने दूसरे टर्म की शुरुआत के कुछ महीनों में ही कई बड़े फैसले ले लिए हैं, जैसे कश्मीर में अनुच्छेद 370 हटाने का फैसला। मोदी सरकार ने इन सभी फैसलों को देश हित में बताया।
हर चुनावी रैली में pm modi ने ज़ोर शोर से इन नए कानूनों का प्रचार किया। कहा कि इन सालों पुराने मुद्दों को मोदी सरकार ने सुलझा दिया। लेकिन लगता है कि देश हित के इन फैसलों ने राज्य स्तर पर जनता को ज़्यादा प्रभावित नहीं किया है। देश की जनता सिर्फ़ मोदी को वोट दे रही है। लेकिन जहाँ मोदी का चेहरा नहीं है, वहाँ BJP को हार का सामना करना पड़ रहा है। महाराष्ट्र और झारखंड के चुनावों के बाद तो ये हालात और साफ़ होते नज़र आ रहे हैं कि राज्य स्तर पर BJP की राजनीति नहीं चमक रही है। अब राज्यों में लोग अपने लोकल नेताओं को वोट दे रहे हैं तो क्या मोदी के राज्य स्तर के नेता अपने दम पर नहीं जीत सकते? अगर ऐसे ही हालात रहे तो मोदी सरकार को आगे जाकर राज्यसभा में किसी भी बिल को पास करवाना मुश्किल हो जाएगा। और सबसे बड़ी चुनौती नरेंद्र मोदी के सामने साल 2020 के दिल्ली और बिहार विधानसभा के चुनाव हैं। 2019 मोदी सरकार के लिए राजनीतिक तौर पर शुरुआत में शानदार रहा, लेकिन साल का अंत आते आते मोदी जी के लिए मुश्किलें बढ़ती गईं। अब देखना होगा कि मोदी सरकार 2020 के लिए किस तरह खुद को तैयार करती है।
हमेशा की तरह आप सब लोगों को बताने और समझाने के लिए एक हकीकत की तस्वीर होती है इस प्रोग्राम में। फैक्ट्स के ज़रिए समझिए कि क्या तस्वीर है इस वक्त और भारतीय जनता की पार्टी की कहानी जरा हम समझते हैं राज्यों के हिसाब से। पहले ही आपको बताया था, ये ग्राफिक्स सब हमारे सामने आएँगे और उसके ज़रिए हम हकीकत की तस्वीर को आ, समझेंगे। बड़ा स्पष्ट है, पहले भी इसको रख चुका हूँ। आप राज्य देख लीजिए, 2018 की स्थिति देख लीजिए, 21 राज्य देख लीजिए, अड़सठ फ़ीसदी हिस्से पर एनडीए का शासन था। ये पुरानी बात हो गई है, लेकिन ये रखना आपके सामने तथ्य बहुत ज़रूरी है। दिसंबर 2019, अब इसको थोड़ा सा आप समझिए, अकेले BJP की सरकार 10 राज्य में और गठबंधन के साथ एलाइज डिपेंडेंट, एलाइज पर निर्भर BJP की सरकार छह राज्यों में। ये दिसंबर 2019 यानी कि साल का अंत हो रहा है तब की तस्वीर। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और इसको और बेहतर मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। क्यों 2020 चिंता होनी चाहिए नरेंद्र मोदी जैसे लोकप्रिय नेता को भी अपनी पार्टी को लेकर स्टेट्स में, जहाँ पर BJP की खुद की ताकत है, बड़े राज्य, जरा इसको समझिए, गुजरात, कर्नाटक, कर्नाटक और कर्नाटक में क्या हुआ था इसके इतिहास में नहीं जाऊँगा, सॉलिड गवर्नमेंट कभी नहीं आप उसे कह सकते। असम और सबसे बड़ी ताकत जो है वो उत्तर प्रदेश है, असेंबली के लिहाज से भी और लोकसभा के लिहाज से भी। तो कुल मिलाकर चार बड़े राज्य हैं, जरा इसको समझिए, चार बड़े राज्य हैं भारतीय जनता पार्टी में के पास जहाँ उसकी खुद की ताकत है। हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इसको और बेहतर आपको एक्सप्लेन करने के लिए और बेहतर आपको आ, समझाने के लिए।
मई 2019 के बाद से जहाँ से सत्ता से, पावर से बाहर हो गई है BJP, इन राज्यों के नाम सुनिए, इसको भी जरा समझिए, बड़े राज्य हैं, मैं जानबूझकर बता रहा हूँ ये नाम क्योंकि बड़े राज्य हैं। मध्य प्रदेश से BJP की गवर्नमेंट चली गई, राजस्थान से BJP की गवर्नमेंट चली गई, महाराष्ट्र में BJP की गवर्नमेंट चली गई, छत्तीसगढ़ में BJP की गवर्नमेंट चली गई और झारखंड में BJP की गवर्नमेंट चली गई। हम सब ये जानते हैं कि इन सबके बीच सेंटर में केंद्र सरकार के लिहाज से भारतीय जनता पार्टी अपने सारे एजेंडों को आगे बढ़ाती रही है, चाहे उसमें नागरिकता का कानून हो, ट्रिपल तलाक हो, जो बयासी साल पुराना मसला था, आर्टिकल 370 आप सब जानते हैं, और राम मंदिर का मसला, ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार का इससे लेना देना नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जरिए वो तय हुआ। आलोक मेहता, कितना चिंता करना चाहिए नरेंद्र मोदी को, क्योंकि जब किसी पॉलिटिकल पार्टी की पैन इंडिया डोमिनेंस होती है राष्ट्रीय और व्यापक स्तर पे, तो वो राज्यों में भी नजर आती है। या हम ये समझें कि हिंदुस्तान का इस वक्त चल रहा परिवर्तन यह है कि केंद्र में हम देखेंगे नरेंद्र मोदी की तरफ, राज्यों में नहीं।
अभिज्ञान जी, वैसे ये सही है कि चिंता तो करना ही चाहिए पार्टी के प्रधानमंत्री नाते भी, और सबसे ज़्यादा वो जैसे कहते हैं कि पार्टी से जुड़े आज अमित शाह भी हैं तो अध्यक्ष हैं, लेकिन चिंता उनके लिए भी होगी ही कि वो ये प्रतिशत से कह सकते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल अमित शाह के लिए बहुत बड़े स्ट्रेटेजिस्ट है।
देखिए, झारखंड को लेकर के कह सकते हैं चौंतीस प्रतिशत है तो हमारा वोट कम नहीं हुआ मतलब, लेकिन लोग क्या देखना चाहते हैं, भाई आपका शो है कोई देखे ही नहीं, मुझे पता चला दिख ही नहीं रहा है, तो चाहे हो सकता है बहुत ही आपने खर्चा किया है, बहुत बड़े पैमाने पर किया, तो नहीं देख रहा, तो दिखना भी चाहिए कि सत्ता में आप लोगों को क्या दे पाएँगे।
ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
एक कारण ये है कि इसकी चिंता इन सब राज्यों के लिए, चाहे मध्य प्रदेश हो चाहे पंजाब हो, बस
हम्म। हम्म। और पावर वर्सेस नॉन पावर में ये वोट प्रतिशत बड़ी कमजोर दलील हो जाती है।
हाँ, ये ये मैं कहा इसलिए कहने को दिल, दिल दहलाने को जैसे कहते हैं कि खाए
हालाँकि ये पत्रकारों के लिए बचती है दलील अंत में, सीधी सीधी बात होती है कि कौन पावर में आया और कौन पावर में नहीं आ पाया।
नहीं, तो मुझे लगता है कि लेकिन ये पहली बार नहीं है विज्ञान जी, क्योंकि हम लोग यदि उस समय देखें जनता पार्टी के समय में अचानक इंदिरा गांधी को दक्षिण भारत में कैसे विधानसभाओं में समर्थन मिल गया।
हम्म
मैं उस समय की मेरे पास मतलब आज देखिए आज फाइलें रखी हुई हैं, तो ऐसे जो बिल्कुल शिखर पर मतलब जब होता है जनता, उस समय तो वेव थी जनता पार्टी में देश में इमरजेंसी के बाद और विधानसभा के जब चुनाव हुए तो जनता पार्टी तब नहीं जा रहे थे, अब विरोधी पार्टी थे, और तब सब बड़े बड़े दिग्गज नेता थे।
हम्म इंटरेस्टिंग। हाँ हाँ। हम्म। हाँ, इंदिरा गांधी की तरफ बहुत हाँ, इसीलिए आपको इस कार्यक्रम में आमंत्रित किया करता हूं आलोक जी, क्योंकि हाँ ये बात आप बता सकते थे ये नौजवानों को सुनने के लिए कि बड़ा इंटरेस्टिंग ट्रांजिशन है।
मोरारजी भाई आज तो मतलब मतलब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे पास आज भी वो कटिंग्स हैं उस तरह की जो मेरे पास मैगजीन में, तो ये कहना कि भाई मीडिया में हम ही आप और खराब आ गए ऐसा नहीं है, पहले भी हमारे पहले भी तो उस तरह से मेरा मानना है कि है। लेकिन ये सही है कि प्रादेशिक नेतृत्व जहाँ एक प्रयोग BJP ने किया, आप और हम उससे सहमत हो कि हम ठीक है गैर जाट लाएँगे हरियाणा में, हम महाराष्ट्र में फडणवीस को लाएँगे, हम स्थापित मराठा नहीं लाएँगे, हम रघुवर दास को लाएँगे, बड़ा खतरा मोल लेकर के किया गया।
हाँ, नॉन मराठा को लाएँगे जी। हम्म।
अनुभव ही न होने का भी नुकसान भी तो होता है जो इनमें परिणाम में सामने आया।
हम्म
और दूसरा, जो पहले से मठाधीश थे महाराष्ट्र, हरियाणा, वो खुद मतलब वही उनको निपटाने में लगे रहे।
हम्म। हम्म।
सवाल राष्ट्रीय पार्टी का नहीं है।
प्रेम शुक्ला जी, दिक्कत क्या है? रीजनल लीडरशिप कमजोर होती जा रही है, सेंट्रल फेस नरेंद्र मोदी हैं, लेकिन रीजनली आप बहुत कमजोर दिख रहे हैं।
देखिए अभिज्ञान जी, आपके शो का नाम ही परिवर्तन है और परिवर्तन प्रकृति का नियम है।
ठीक है,
आपको बहुत पुरानी बात नहीं, हम तो हम लोग तो आलोक जी जैसे अनुभवी नहीं हैं, लेकिन आप ध्यान कीजिए 1990 के दशक में जब आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री हुए और चार महत्वपूर्ण राज्यों में परिवर्तन हुए उस दौरान।
ठीक है, हाँ, हम्म। हम्म। हम्म।
उत्तर प्रदेश में कल्याण सिंह जी से नेतृत्व परिवर्तित होकर राजनाथ सिंह जी के पास आया।
हम्म। हम्म।
गुजरात में केशुभाई पटेल जी से नेतृत्व परिवर्तित होकर सदी समाप्त, दशक सदी समाप्त होने के बाद ही तत्काल वो आदरणीय नरेंद्र, नरेंद्र मोदी जी के पास आया।
हम्म।
शांता कुमार जी से नेतृत्व आकर प्रेम कुमार धूमल जी के पास आया और इसी तरह से भैरव सिंह शेखावत जी आ गए केंद्र में और वहां वसुंधरा जी के हाथ में नेतृत्व दिया गया।
हम्म। हम्म।
तब भी लोगों ने इसी तरह से कहा था, लेकिन परिवर्तन एक नियम है।
हम्म। ठीक है।
अब उसके तहत जो है, अब जनता भी कई बार अपना निर्णय लेती है।
हम्म। हम्म।
जनता ने हम, हम बहुत अच्छा परफॉर्म करने के बाद भी महाराष्ट्र में हर कोई जानता था इस बात को, हमारा बच्चा बच्चा कार्यकर्ता कहता था कि हमको अकेले चुनाव लड़ना है और अकेले हम चुनाव लड़ेंगे, बेहतर प्रदर्शन करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन एक गठबंधन नहीं, सुनिए, एक गठबंधन धर्म था, नहीं सुनिए, हमारा गठबंधन धर्म था, तो नहीं, उसी, उसी पर, उसी पर बता रहा हूं मैं।
तो आपने नहीं किया ना? हाँ, उसको, उसको प्रेम जी, कितना अच्छा पॉइंट आपने खुद ही रखा है, और फिर भी आप जाते हैं अलायंस में और धोखा खाते हैं, तो आपकी प्रॉब्लम है ना।
नहीं नहीं सुनिए, सुनिए, नहीं, सुनिए तो यही तो ये, नहीं प्रॉब्लम नहीं है ये, ये हमारी ईमानदारी है।
हम्म। हम्म।
हमने एक वचन दिया, उस वचन की पूर्ति की। दूसरा, अब दूसरा, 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 अब नहीं, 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 देखिए, दूसरा, हरियाणा जो है गैर परंपरागत भाजपा का राज्य नहीं रहा कभी।
बैड एग्जाम्पल, आप धोखा खा गए, बाकी जगह तो जनता ने एक्सेप्ट नहीं किया आपको। हाँ। हाँ।
भाजपा को जनादेश प्राप्त हो गई, मोदी जी का बहुत जबरदस्त करिश्मा 2014 का रहा।
हम्म।
इसमें किसी के मन में कोई संदेह नहीं होना चाहिए कि हरियाणा 2014 में या इवन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र हम 2014 में जो जीते हैं, हमारा महाराष्ट्र में कभी 40 से लेकर 45 से 65, यही हमारा आप 19 एक और मुझे 10 सेकंड देखिए, उन्नीस, 1980 के दशक जब से भारतीय जनता पार्टी का की संस्थापना से लेके 2014 तक महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी 30 से 65 सीट वाली पार्टी रही।
हम्म। राइट। हाँ हाँ हाँ, प्लीज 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 प्लीज।
सीधे जो 124 सीट आई, वो 124 सीट आई थी, वो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का जो चमत्कारिक नेतृत्व था, उसको जो जनादेश प्राप्त हुआ था, नहीं गया।
हम्म। वो चमत्कार चला गया क्या?
हम कह रहे हैं फिर अगर अकेले लड़ते हम, फिर मैं कह रहा हूं, फिर कह रहा हूं, अकेले अगर हम, वही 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 मैं, मैं उसी बताऊं, अगर हम अकेले लड़ते, अकेले लड़ते, अकेले लड़ते तो फिर हम 140 के ऊपर जाते।
नहीं नहीं, ये एक मिनट, एक मिनट, मैं आप प्रेम जी, प्रेम जी आप ही के पॉइंट से आगे बढ़ रहा हूं, क्योंकि अगर आप ये दलील देंगे मुझे कोई एतराज नहीं है। हाँ। हाँ।
ये चमत्कार की स्थिति थी।
तो भी BJP डिक्लेयर कर दे अलायंसेस पॉलिटिक्स से हमारा कोई मतलब नहीं जहाँ हम चुनाव लड़ेंगे अकेले लड़ेंगे।
नहीं नहीं, लेकिन लेकिन हमारा, लेकिन लेकिन एक बार हमने गठबंधन धर्म का निर्वाह करना हमने तय किया।
अरे सर सर ये अरे प्रेम जी 303 सीट आप 23 मई 2019 को लेके आए हैं, इसका मतलब छह महीने में चमत्कार चला गया।
एक एक हमारे साथी आए। नहीं नहीं, लेकिन लेकिन, नहीं नहीं, आप तो देखिए ना 2018 में आपको याद होगा, दिसंबर 2018 में जब हम लोग बैठे थे तो हमारे यहाँ से राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ गया था।
हाँ। हाँ। हाँ।
लोग कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी 200 से सवा दो सौ सीट के बीच में रह जाएगी।
हाँ।
कहते थे ना, हमारी पार्टी ने चिंता की, चिंतन किया और अपनी चुनौती को स्वीकारा और हम 303 में पहुँचे ना।
ठीक है। एक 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 क्विक पॉइंट सर एक एक क्विक पॉइंट इसका कांग्रेस को लाऊँगा। एक क्विक पॉइंट इसी पर इसी परिवर्तन पर यह प्रोग्राम है सर कि आप प्रेम जी मुझे बताइए क्योंकि सेंटर आप कंफ्यूज मत करिए कि सेंटर में हमारी 303 सीट आ रही है।
जी जी
मुद्दा यही है सेंटर में आपकी आ रही है लेकिन छह महीने समय अंतराल में जो 2014 के चमत्कार को आप पहले रेफर कर रहे थे वो 2019 में नहीं हो रहा है।
जी। नहीं, एक ये कई बार होता है, देखिए। जी जी। देखिए, ये कई बार होता है। हम 2004 और 2009 का चुनाव सेंटर में हारे, लेकिन राज्यों में हम चुनाव जीत रहे थे उसी अवधि में।
ठीक है, चलिए कांग्रेस को लाते मैं मैं हालाँकि आपकी बात से पूरी तरह से कन्विंस नहीं हूँ क्योंकि अभी इस पर और चर्चा करेंगे।
तो ये देखिए,
कांग्रेस आपकी क्या दिक्कत है? राहुल गांधी आपका रिवर्स कर देते हैं। राहुल गांधी जब नेतृत्व में होते हैं तो आप राष्ट्रीय स्तर पर डूब जाते हैं और राज्यों में आप राजनीति करना जब ने आप जब से आपने पकड़ के साथ शुरू किया है, आलोक मेहता यहां बैठे हैं, जिसमें मेरे हिसाब से साल डेढ़ साल मान के चलूंगा मैं, तब से आप अलायंसेस करना सीख गए हैं, आप बेहतर राजनीति कर रहे हैं। आपके विपक्ष के लोग उसको पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज बोलेंगे, लेकिन आप शरद शरद पवार के जुगाड़ से महाराष्ट्र में सरकार बना लेते हैं।
अभिज्ञान देखिए, पहले तो मैं इस बात का उत्तर दे दूँ जो प्रेम शुक्ला जी ने कहा कि प्रकृति के नियम से परिवर्तन, ये परिवर्तन प्रकृति के नियम से नहीं, परावर्तन से है, रिफ्लेक्शन से है, अपने काम का जो रिफ्लेक्शन है केंद्रीय नेतृत्व का, इससे आप अलग नहीं कर सकते।
जी जी। हम्म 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 ठीक है।
प्रत्येक राज्य को देख लीजिए, प्रत्येक राज्य के प्रमुख ने प्रधानमंत्री के नाम पर वोट मांगा।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी ने किसके नाम पर वोट मांगा? चौदह से उठाकर देख लीजिए, जब प्रचंड बहुमत की सरकार बनी, जस्ट बाद दिल्ली का चुनाव लड़ा गया, राम जादे, उसके बाद मैं नहीं कहना चाहता, लव जिहाद उत्तर प्रदेश में हुआ, घर वापसी हुआ, यहां तक कि स्वयं प्रधानमंत्री जी ने शमशान, कब्रिस्तान, दिवाली, रमजान पर चुनाव लड़ा।
हम्म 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 स्मार्ट आंसर अभय दुबे जी, लेकिन आप BJP का जवाब क्यों दे रहे हैं, कांग्रेस का दीजिए ना।
एक एक क्षण, एक क्षण, एक नहीं नहीं सुन लीजिए, मैं मैं बता रहा हूं आपको।
हम्म
राहुल गांधी जी का पहला उद्बोधन देखिए, मैं उसको क्लेम नहीं करता कि जब वो दिसंबर 17 में राष्ट्रीय अध्यक्ष बने तब तीन राज्यों के चुनाव जीते। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने पहले भाषण में कहा कि मैं चाहता हूं कि प्रत्येक राज्य में 40 बड़े, 40 से 50 बड़े नेता हों, मैं आत्मकेंद्रित नहीं हूं, श्रेय नहीं लेना चाहता, राज्य के नेता जो लीडरशिप है वो श्रेय ले। यहां आत्ममुग्ध, आत्मकेंद्रित एक शीर्षस्थ नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी का है और एक नेतृत्व ऐसा है जो श्रेय दान कर देना चाहता है।
तो आप ये कह रहे हैं कि आपके यहां रीजनल लीडरशिप को बेहतर ट्रीट किया जा रहा है बनिस्बत BJP के, ये पॉइंट है जी।
नहीं, मैं एक, एक बात और प्रमुखता से कहना चाहता हूं। देखिए, जो आप याद कीजिए, चौदह में शुरू में प्रधानमंत्री जी ने अपनी स्कीम्स को लेकर प्रचार करना प्रारंभ किया, मगर जब उन्हें इस बात का आभास हो गया कि डिलीवरेबल्स नहीं है, तब वो पोलराइजेशन पूरी भारतीय जनता पार्टी की राजनीति आ गई।
हम्म हम्म
सारे प्रदेशों के चुनाव सिर्फ और सिर्फ केंद्रीय नेतृत्व के कारण हारे हैं। कैसे? मैं चार पांच छोटे से उदाहरण देता हूं।
जल्दी।
मेरे राज्य में अगर आप मध्य प्रदेश में आएंगे तो जो सोशल इंक्लूजन की स्कीम है, पिछले साल साढ़े छह हजार करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने नहीं दिया, इस साल बत्तीस हजार करोड़ रुपया आना था, सिर्फ नौ हजार करोड़ रुपया आया है। सारी स्टेट्स का यह हाल है। अभी दिसंबर में पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने नमामि गंगे पर अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, उसने कहा है कि तीन हजार दो सौ उन्नीस ट्रीटमेंट प्लांट सीवेज के लगने थे, सिर्फ 933, 18 परसेंट। स्वच्छता की रिपोर्ट पढ़ लीजिए, सिर्फ 15 परसेंट है। स्मार्ट सिटी 5151 स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट्स पर काम होना था, 933 हुए हैं, 15 परसेंट।
ठीक ठीक।
तो डिलीवरेबल सरकार के पास नहीं है। जीएसटी का आपने जो कंपनसेशन का प्लान किया था 14 परसेंट की ग्रोथ मानकर, वो 9 परसेंट भी नहीं है। तो बहुत
आलोक मेहता जी, एकदम सीधा प्रश्न यहां पर फिर यह बनता है कि इस वक्त क्या हो रहा है? क्या राज्यों में BJP हार रही है अपने नेशनल एजेंडाज की वजह से? जिसमें अभी मतलब मैं तो उस वो एक अलग विषय है, वो एनपीआर और एनआरसी इसकी बहस भी नहीं कर रहा हूं।
देखिए मेरा जी जी
क्या उसकी वजह से हार रही है? कांग्रेस ये कह रही है कि उसकी जो सेंट्रल नॉन परफॉर्मेंस है वो इसको राज्यों में चोट पहुंचा रही है, क्या ऐसा है?
अभिज्ञान जी, आपने देखा होगा अभी बीच में जो सर्वे वगैरह भी किए गए एग्जिट पोल के समय में भी, और मैंने पूछा जिसका काफ़ी हद तक सही निकला, वो हम भी कई बार उससे असहमत भी होते हैं कि एग्जिट पोल पता नहीं कितना सही होता नहीं होता, लेकिन मैंने यही जानना चाहा था कि मैं ये मुद्दा 370 था कि नहीं था, दूसरे मुद्दे जो जो नेशनल इश्यूज हैं जो इस समय में राष्ट्रवाद है तो जानते हैं, तो उसका उनका रिजल्ट सर्वे का ये था कि एक जो सबसे बड़ा सर्वे उनका था कि इतना बड़ा किया गया, एक परसेंट लोग भी उस पर लगभग उस पर ज़्यादा थे, ज़्यादा 99 परसेंट दूसरे मुद्दे, विकास, भ्रष्टाचार, मतलब ये भ्रष्टाचार भी बड़ा मुद्दा, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी।
जी जी। हाँ हाँ, जो राष्ट्रवाद के विषय है, क्या वो BJP को फायदा दे रहा है या नहीं? जी, बेरोजगारी, हाँ,
तो मुझे ऐसा लगता है कि राष्ट्रीय मुद्दे एक आपको सपोर्ट करते हैं।
हम्म, लेकिन वो स्थानीय मुद्दे नहीं हो सकते।
राज्यों में जो निकम्मा,
प्रेम जी, ये जो राष्ट्रवाद का आपका एजेंडा है, ये राज्यों में क्यों नहीं क्लिक करता आपके लिए?
जी जी, देखिए, राष्ट्रवाद का एजेंडा हमारे लिए चुनावी एजेंडा नहीं है।
हाँ
अनुच्छेद 370 हमारे लिए जो है हमारे प्राण में बसता था और ये जनसंघ के जमाने में बसता था।
हाँ, राजनीति में सब कुछ प्राण में बसता है सर।
हमको नहीं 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 सब कुछ नहीं बसता है।
हाँ हाँ
अब कैसे बसाएंगे आप?
हाँ
आप जो हैं एनपीआर किसी जमाने में करेंगे खुद और उसके बाद जब आप विपक्ष में बैठ जाएंगे विरोध करने लगेंगे।
हाँ
हम 370 विपक्ष में रहे तब भी 370 पे कायम रहे, सत्ता पक्ष में रहे तब भी 370 हमारा एजेंडा रहा।
हाँ
राम जन्मभूमि हमारे लिए कभी चुनाव का मुद्दा नहीं था, कभी चुनाव का मुद्दा नहीं।
हम्म हाँ, बस उस पर आपकी राजनीति खड़ी हो गई।
राम चुनाव नहीं, हम हम उस पर जो है जनता से सतत जो है ये मांगते रहे समर्थन, लेकिन उसके लिए चुनावी मुद्दा नहीं बनाया हमने कभी।
नहीं, लेकिन आपको लग रहा है कि जो राष्ट्रवादी मुद्दों पर आपको राज्यों में फ़ायदा नहीं हुआ, वो इसलिए क्योंकि वो चुनावी मुद्दे नहीं थे।
हमारे लिए हमारे लिए ट्रिपल तलाक कभी चुनावी मुद्दा नहीं रहा। नहीं, हमने कभी चुनाव से देखा ही नहीं उसको। वो हमारे लिए कुछ चीजें ऐसी हैं जो चुनाव से इतर राष्ट्र के हित में आवश्यक हैं।
हम्म हम्म हम्म
यूनिफॉर्म सिविल कोड राष्ट्र के हित के लिए आवश्यक है।
हम्म।
अगर हम कह रहे हैं कि सीएए जो है,
अच्छा ये नया आने वाला एजेंडा है। हम्म
एक और आ गए।
सीएए हमारे लिए भाई महात्मा गांधी का संकल्प सत्तीस, सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस का, आप उसको पूरा नहीं करते हैं, वो हमारे लिए राष्ट्र का संकल्प है।
हम्म हम्म। ब्रेक में जाने से पहले मोदी जी हाँ और राष्ट्र का संकल्प जब राज्यसभा में आंकड़े और नीचे आ जाएँगे, कैसे पूरा करेंगे आप?
उस राष्ट्र के संकल्प को हमने पूरा किया। देखिए, हम तो राज्यसभा में हमारे आंकड़े बेहतर हैं, इसलिए चाहते हैं कि राष्ट्र संकल्प, राष्ट्र हमको जो है संकल्प पूरा करने की शक्ति प्रदान करे।
शक्ति, वो शक्ति नहीं प्रदान कर रही है ना आपके कहने से तो नहीं।
नहीं, अधिकांश किया है प्रदान, तभी तो हमने पूरा किया है ना।
अरे लोकतंत्र में सर, लोकतंत्र में शक्ति जनता प्रदान करती है।
शक्ति प्रदान किया तभी तो पूरा किया।
नेता सोचता है कि शक्ति आ गई, लेकिन शक्ति जनता ही देती है।
भाई अनुच्छेद 370, अनुच्छेद 370 के संदर्भ में डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला खड़े होकर 2018 तक कह रहे थे कि 10 जन्म मोदी जी ले लेंगे, नहीं हटा पाएंगे।
ये कोई
जनता ने शक्ति की और ऐसे हमने फेंक दिया। तो ये हमारी जनता जब भी शक्ति देती है हम करते हैं।
ठीक है, ठीक है, जनता ज, जनता राष्ट्रवाद के मुद्दों पर BJP को शक्ति दे रही है, बट राज्यों के मुद्दों पर नहीं दे रही है। नरेंद्र मोदी को आप सुनिए, अभी भी देखिए समस्या क्या है BJP की, जो दिक्कत है, बढ़िया प्रवक्ता है प्रेम शुक्ला जी और बहुत बढ़िया प्रवक्ता है अभय दुबे जी। देखिए कैसे अपनी पार्टी की बातों को ये लोग घुमाते हैं, लेकिन बातें घुमाने से हकीकत नहीं बदलती। हकीकत यह है कि BJP राज्यों में पिट रही है, सरकारें ये बना नहीं पा रही है, और जबकि मई 2019 के 23 तारीख को ये 303 सीट लेकर नरेंद्र मोदी आए थे। सुनिए इनको।
जो काम पिछले 70 साल में नहीं हुआ, नई सरकार बनने के बाद 70 दिन के भीतर भीतर आर्टिकल 370 और 35 ए को हटाने का काम भारत की दोनों सदनों ने, राज्यसभा और लोकसभा ने दो तिहाई बहुमत से पारित कर दिया।
बड़ा प्रश्न हम आज ये उठा रहे हैं कि BJP की राज्यों में पकड़ गिर रही है, 2020 में क्या रणनीति के हिसाब से, राजनीति के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी इसको बदल पाएगी? डिजिटल मीडिया के जरिए भी आप लोगों की इतनी प्रतिक्रिया है, कुछ दिलचस्प है, जल्दी से पढ़ना चाहूंगा और मेरे निर्देशक अंजू जी जो है इसको बताएंगे। एक व्यक्ति मुदित बंसल साहब हैं, इनकी बात मुझे जरूर उठानी है आलोक मेहता से। ये पूछते हैं कार्यकर्ताओं की अनदेखी के कारण, आलोक जी जल्दी से, आइवरी टावर में सारी पार्टियां रहने लगती हैं, नेता रहने लगते हैं और डिस्कनेक्ट हो जाते हैं वर्कर से। उन्होंने सवाल पूछा है कि कार्यकर्ताओं से की अनदेखी।
बिल्कुल बिल्कुल ये बात बहुत सही है। और खास करके राज्यों में तो जैसे मुख्यमंत्री बन गए, उन्होंने कहा हमें बना दिया गया, हाईकमांड ने रख दिया, और उसके बाद में फिर कार्यकर्ता और इवन संघ के स्वयंसेवक भी, ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी होंगे, लेकिन झारखंड और छत्तीसगढ़ में आ, आप देखिए कितना पुराना संघ का काम था, उसके बाद भी वो कहीं ना कहीं उतने एक्टिव होकर के वो वोट में कन्वर्ट नहीं करवा पाए जो हम कहते हैं कि बूथ।
हाँ, फुल कांग्रेसाइजेशन ऑफ BJP. हम्म हम्म दूर हो जाते हैं। हम्म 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 जल्दी से जी, ट्विटर और फेसबुक और यूट्यूब सबके जरिए ये आते हैं। एक जल्दी से आपके लिए जल्दी से पॉइंट वो करें, भाजपा लोकल मुद्दों पर कभी ध्यान नहीं देती, वो सिर्फ अपने आप को दुनिया का हीरो साबित करना चाहती है। ये सुनील कुमार जी पूछ रहे हैं बिहार से।
अब देखिए लोकल मुद्दों की बात लोग करते हैं तो मुझे बताइए, नहीं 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 सही है,
हाउडी मोदी, ह्यूस्टन टेक्सास ज्यादा इंपॉर्टेंट है बनिस्बत झारखंड के।
नहीं लेकिन आप बताइए झारखंड में 40 लाख लोगों के घर में एलपीजी गैस कनेक्शन दिया तो लोकल मुद्दा नहीं था क्या? 5.88 नए मकान मुफ्त के लोगों को दिए, क्या लोकल मुद्दा नहीं था?
हम्म
70 सालों में जितनी सड़क बनी उतनी 5 वर्ष में बना दी, क्या लोकल मुद्दा नहीं था?
हम्म हम्म
तो हम लोकल मुद्दों पर भी काम करते हैं, उसका भी प्रचार करते हैं, लेकिन जय जब होती है तो हम सब यश हमारा यशगान होता है और पराजय में स्वाभाविक तौर पर हमारी निंदा होगी।
हम्म पराजय में स्वाभाविक तौर पर देखिए <clears throat> नौजवान यहां पर मौजूद है बहुत सारे। हाँ, क्या पूछना चाहते हैं आप और किन से, ये जरूर बताइएगा।
सर मेरा सवाल आलोक जी से है।
हम्म
आप क्या फ़र्क देखते हैं अटल आडवाणी जी के भाजपा में और नरेंद्र मोदी और अमित शाह के भाजपा में? चूँकि मेरा ऐसा मुझे लग रहा है कि ये इस भाजपा में जो अभी की वर्तमान की भाजपा है उसमें जानबूझकर क्षेत्रीय नेतृत्व को कमज़ोर रखा जा रहा है ताकि एक चुनौती आगे ना आ सके। आ, अमित शाह के लिए,
वैसे बड़ा गहरा और अच्छा सवाल है, जल्दी से, क्योंकि अटल अटल अडवाणी एरा और मोदी अमित शाह एरा, इस पर अलग प्रोग्राम हो सकता है।
अमित शाह और मोदी के लिए, चूंकि एक नरेंद्र मोदी ने एक तरीके से आडवाणी जी के नेतृत्व को बाद में चैलेंज किया, तो कहीं ये डर तो नहीं है अमित शाह और मोदी को कि कोई ऐसा नेतृत्व उभर कर ना आ जाए जो कि हमें बाद में चैलेंज करे, इसलिए वो क्षेत्रीय नेतृत्व को।
सारे पॉलिटिशियंस को ये डर होता है। आलोक जी जल्दी से।
देखिए देखिए मेरा ऐसा मानना है कि उस समय भी एक दूसरे नए नेतृत्व करने की तैयारी की गई, चाहे जेटली बनाए गए, सुषमा स्वराज बनाई गई। नरेंद्र मोदी, अमित शाह भी ये कोशिश ये कर रहे हैं कि एक नया जो सेकंड लाइन है उनको हम फर्स्ट लाइन ला करके, क्योंकि पहले के लोग यदि उनके बारे में बहुत जो आलोचनाएं होती थी बदल दिया जाए, ये गंभीर खतरा होता है जब आप एक दूसरी पीढ़ी को एकदम हाथ में दे दें सत्ता, या दूसरे जो अपनी पसंदीदा, आप ये भी मान सकते हैं, वो कमजोर करना नहीं, हमारा चूंकि बात को वो रिप्रेजेंट करता है या पार्टी को वैसे लाइन करेगा। और ये संघ की परंपरा है। देखिए मैं इसको फिर से कहूँगा, संघ में एक उत्तराधिकारी कैसे वहां पर दूसरा तैयार हो जाए, ये एक मानसिकता।
जी
अब इसको मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भाई अटल जी ने क्यों नहीं किया? अटल जी ने भी दूसरे लोग तैयार किए होंगे, मैंने चाहे मोदी जी को भी भेजा ही गया था ना। तो इसी तरह से जब भेजा जाता है उसमें वो कितना सफल होता है। सवाल यह है कि वो यदि उसको दे दिया गया डंडा तो वो योगी जी अपनी मर्जी, जो मर्जी करेंगे तो खतरा है।
लेकिन आलोक जी, इनके इनके सवाल का सारांश था दोनों युग की तुलना करना, वो अच्छा सवाल है, लेकिन इस कार्यक्रम में संभव नहीं है, बहुत गहरा विषय, इस पर एक अलग कार्यक्रम होगा।
जी। बहुत लंबा। हाँ।
जी हाँ,
Uh, मेरा सवाल प्रेम शुक्ला BJP से है। ये पूछना है कि कहीं आपने बड़े बड़े मुद्दों के चक्कर में लोगों के जो पर्सनल मुद्दे थे, ये कॉमन मैन का जो इशू था, उसको तो कहीं आपने नहीं भुला दिया। लोगों की थाली में प्याज नहीं रहेगा, जेब में पैसा नहीं रहेगा, नौकरियाँ नहीं रहेगी, तो लोग आपको क्यों वोट करेंगे?
देखिए, लेकिन उनका सवाल बहुत अच्छा है कि सब चीज आप लोग बड़े मुद्दे बड़े आ, मसलों में फंसे हैं और प्याज का दाम एड्रेस आप कभी नहीं करते।
देखिए, बहुत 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 अच्छा बहुत अच्छा सवाल किया आपने। देखिए, आप आप एक नहीं, निश्चित तौर पर प्याज का, प्याज के दाम को नियंत्रित करने की दिशा में जो कदम उठाए जाने चाहिए हमने उठाए, अब वो उतनी जल्दी से नहीं हो पाए, ये भी एक सत्य है। लेकिन आप जो एक आप रोजगार के संदर्भ में पूछ रहे हैं, एक प्रमुख एडवाइजरी ब्रोकिंग और solution company Willis Towers Watson की ताजा तिमाही रिपोर्ट है, वो कह रही है कि 2020 में पूरी दुनिया में एशिया पैसिफिक में भी सबसे अधिक तीव्र गति से यदि वेतन में वृद्धि होगी तो भारत में है, और मोदी जी की नीतियों के कारण। मैं नहीं कह रहा हूं, ये मैं नहीं कह रहा हूं, वृद्धि होगी।
होगी ना, होगी, वेट करें, होगी, होगी, सब जगह यही हाल है।
और उसी, उसी तरह से आप, आप देखिए एफपीआई, एफपीआई सबसे बेटर है इस देश।
वैसे आपको सिर्फ जानकारी के तौर पे
अब, अब आर्थिक मुद्दों की बात करते हैं, एफपीआई सबसे बेटर है, एफडीआई 50% अधिक।
ये ग्राउंड पे नहीं दिखता।
कहाँ है रोजगार? ग्राउंड पे नहीं दिखता है सर, डाटा।
चलिए वो अलग, मैं मैं आप लोगों का सेंटिमेंट समझ, बेरोजगारी
सवाल प्रेम शुक्ला जी से है। देखिए, आपको क्लियर लग रहा है कि लोगों को केंद्र में किसे वोट देना है और राज्य में किसे वोट देना है, लोग इसमें डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं।
जी
2014 में आप हरियाणा और झारखंड में मोदी जी के नाम पर आ गए। 2019 में हरियाणा में मनोहर लाल खट्टर का क्या हाल हुआ है और रघुवर दास तो खुद चुनाव हार गए हैं।
जी
दिल्ली में भी आपके पास कोई बड़ा चेहरा नहीं है। लोग डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं कि मोदी तो दिल्ली में रहेंगे, मोदी तो केंद्र की राजनीति करेंगे।
दो अपनी पीक पे, अपने पीक पे 2015 में ये दिल्ली हारे थे।
दिल्ली में हाँ, 2015 में हारे तो दिल्ली में क्या असर 2020 में होने वाला है, उसके बारे में थोड़ा चिंतन मनन कीजिएगा जरा।
हाँ, अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है, 2020 के बारे में सोचिए।
नहीं, निश्चित हम चिंतन मनन कर रहे हैं और आप पूरा विश्वास कीजिए कि अब केजरी, केजरीवाल जी का भी पीक समाप्त हो गया है, इसलिए वहां भाजपा ही आएगी।
बड़ा बुनियादी प्रश्न है, 2020 में BJP की जो बड़ी पैन इंडिया प्रेजेंस थी, जो मुश्किल से एक साल पहले दमदारी से नजर आ रही थी, वो चली गई है। उसके लिए क्या कर सकती है BJP? अभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट उनकी 303 सीटों के साथ है। यही होता है, इसीलिए ये कार्यक्रम मैं कर रहा हूं, और यही होता है परिवर्तन जो राजनीति में होता है, समाज में होता है, जो आपकी हमारी जिंदगी पर सीधा असर डालता है। समाधान सुनना चाहूंगा मैं हर यहां पर अपने खास पैनलिस्ट का, 40 सेकंड का उनके पास समय होगा। आलोक जी, सॉल्यूशन क्या है इस वक्त BJP के लिए?
देखिए, मुझे लगता है कि जो बार बार कहा जाता है BJP कांग्रेस के लिए लागू होता है, जो उनके सांसद, विधायक, कारपोरेटर, पंचायत तो दूर, चलो पंचायत लेवल पर भी होता ही है, और क्षेत्रीय स्तर पर भी जब विधायक काम नहीं करते, रघुवर दास, अभी ज्ञान जी अंतिम लाइन कह रहा हूं, रघुवर दास जी can you believe उसके दो महीने पहले तक जो उनके काम जो इन्होंने गिनाए अभी कि इतना काम किया गया, नहीं BJP ने यही किया कि उनका प्रोजेक्ट उन लोगों को बताए, उसको भी नहीं पहुंचता है।
हाँ, हम्म। लेकिन BJP खासतौर पर क्या करे, क्योंकि हम्म आप कह रहे हो उसको भी पहुंचना पड़ेगा लोगों तक।
हाँ, वो पहले जो सोचते, मैंने कहा ना संघ का आदमी काम करता है, वो कहता है ठीक है तुम ही जिता रहे हो तो ठीक।
हाँ, दिल, दिल्ली केंद्रित नहीं से रह सकती भाई, दिल्ली
रघुवर दास ने कहा सरयू राय की जरूरत क्या है, मैं खुद जिता लूंगा।
हाँ, बहुत बड़े बात, ठीक है। क्या है भाई समाधान आपके लिए? आपकी केंद्रीय हालत ठीक नहीं है, लेकिन राज्यों में आपका नसीब बदलता जा रहा है।
नहीं नहीं, ये तो देश के के नसीब से जुड़ा हुआ विषय है।
हम्म।
मैं मेरे राजनीतिक दल में अपने नेतृत्व, अपने राजनीतिक दल की भविष्य की अपेक्षा ये चिंता करता हूं कि इस पीढ़ी का भविष्य क्या होगा। जिस भी राजनीतिक दल, क्योंकि दायित्व ही ये है, हम आत्मकेंद्रित होकर अपने नेतृत्व पर नहीं लगे रहें, देश का नेतृत्व देश कैसे आगे बढ़ेगा। कि बड़ी उपलब्धियां अगर देश भर के बच्चों से और नौजवानों से पूछोगे, नागरिकों से पूछोगे क्या है BJP की बड़ी उपलब्धि, तो प्रधानमंत्री स्वयं करते हैं आर्टिकल 370। अरे किसी राज्य को बंधक बनाकर उसके प्रजातंत्र को आजादी थोड़ी दी जा, दी, दी, दी जा सकती है।
चलिए ठीक है, अब चलिए ये कांग्रेस का पॉइंट है। एक मिनट, एक मिनट, नहीं, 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 मैं विषय से नहीं भटकने। आपके लिए समाधान क्या है?
देखिए, हम जहां पराजित होते हैं स्वाभाविक तौर पे चिंतन करके हम कहाँ कम पड़ गए, जनता हमको क्यों जनादेश नहीं देती, उसका हम चिंतन करते हैं, कैसे सुधारे।
खाली चिंतन।
नहीं नहीं, चिंतन तो क्रियान्वयन के लिए ही होता है ना।
हम्म, हम्म,
आप चिंता जब किसी विषय का करेंगे, आप इस कार्यक्रम का कॉन्सेप्ट पहले प्लान किया होगा ना आपने, तब तो जाके कार्यक्रम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो मेरी कमी कहाँ रह गई मैं देखूंगा, आत्मावलोकन करूंगा।
हम्म,
आत्मावलोकन करने के बाद मेरी कमी कहाँ रह गई उसको सुधारना और, और कैसे बेहतर करना। इस पीढ़ी के बारे में सिर्फ जुबानी जुगाली करने से काम नहीं चलेगा ना, इस पीढ़ी का भविष्य उज्जवल करने के लिए अगले 20 वर्ष की योजना मुझे बनानी होगी, उसका
ठीक। BJP सिर्फ चिंतन,
दे, दे,
क्रियान्वयन करना होगा,
ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, एक
देश
वरना तो बर्बाद करने के लिए बैठे ही है ये,
मिनट, एक मिनट,
देश की चिंता के लिए
70 साल बर्बाद करके बैठे हैं।
चलिए नहीं, आ, ना अभय दुबे जी और प्रेम शुक्ला जी, इस तरह का ये कार्यक्रम नहीं है।
बुलाया था और।
देखिए, मैंने आपसे वादा किया था, ये आखिरी कार्यक्रम है 2019 का। मैंने जब इसको शुरू किया आपसे वादा किया था कि हम परिवर्तन की बात करेंगे, गंभीरता के साथ बात करेंगे, ईमानदारी के साथ बात करेंगे, आपसे संवाद करेंगे, आपको बताएंगे, आपको हकीकत की तस्वीर बताएंगे, आपको समझाएंगे कि जुमले, नारेबाजी और भाषणों के बीच आपकी हमारी जिंदगी पर क्या असर पड़ रहा है। 2020 में भी हम यही करेंगे और ये मेरा आपसे पक्का वादा है, क्योंकि बहुत जरूरी है परिवर्तन पर बहस होना, एजेंडे पर अकेले नहीं, बहुत जरूरी है। इसलिए ऐसे ही मेरा साथ आगे के समय भी देते रहिएगा। फिलहाल नमस्कार।